जैश्री राधारानी सरकार की जैश्री कृष्ण भगवान की जै कार्थिक मास महत्यम की मंदर शी बंसी वाले महात्मा YouTube चैनल के और से हम आप सबी भक्तों का हार्दिक अभिनंदं करते हैं जिस समय आप ये कथा सुनेंगे उस समय कार्तिक मास के एक या दो दिन रह गई होंगे तो आज की इस कथा में हम आपको बताने जा रहे हैं कि कार्तिक मास में तो आपने भगवान की भक्ती कर ली भगवान की पूजा भगवान की आहरादना पूरे नियम पुरवक कर ली तो कार्तिक मास के बाद हमें क्या करना चाहिए कि जिससे भगवान की पूरी क्रिपा को हमेशा के लिए प्राप्त किया जा सके आज किस छोटी सी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कार्तिक मास के बाद आपने भगवान की भगती कैसे करनी है तो आप सब को हम बता दें कि जो भी आप प्रति दिन सुभे और शाम को भगवान की भगती अपने घर में करते हैं जिस तरह से भी आप भगवान की पूजा भगवान की आहरादना करते हैं वो सब आप करते रहे लेकिन आप प्रति दिन की पूजा में कुछ आवश्यक कारे आप आवश्यक करना शुरू कर दीजिए वही हम आपको बताने जा रहे हैं अगर आप वो साथ में करेंगे तो आपको कभी भी अपने दुखों को दूर करने के लिए अपनी परिशानियों को दूर करने के लिए या मनो कामनाओं को पूरा करने के लिए कभी भी आपको किसी से कोई उपाय पूछने की अवश्यक्ता नहीं रहेगी आज हमारे जीवन में दुख हैं परिशानिया हैं चिंताएं हैं हमारी मनों कामनाएं हैं और अगर वो पूरी नहीं हो रही हमारे दुख हमारी चिंताएं दूर नहीं हो रहे तो कारण यही है कि हमारी भक्ती शुद्ध नहीं है हमारी भक्ती में ही कहीं कोई न कोई कमी हो ही जाता है लेकिन ऐसा नहीं हो रहा तो समझ लेना कि हम जो भगवान की भक्ति कर रहे हैं उसमें कहीं न कहीं कोई कमी है हो सकता है कमी बहुत ज्यादा हो हो सकता है कमी कम हो तो हम आपको ये तीन चार कार्य बता रहे हैं इसे आप प्रति दिन की भक्ति में शामिल कर लीज आपको अच्छा भी लगेगा आपके मन में हमेशा आनंद बढ़ता रहेगा आपके घर परिवार में सुक शांती आनंद आएंगे ये सब कुछ होगा लेकिन आपको कुछ कारे करने हैं तो वो हम अब आपको यहां पर बता रहे हैं सबसे पहली बात यह है कि आपने प्रति दिन शिर्मत भागवत महापुरान की कथा को पढ़ना है या सुनना है शिर्मत भागवत महापुरान भगवान शिक्रिशन जी का दूसरा सवरूप है जब भगवान शिक्रिशन जी दुआपर युग में इस धराधाम से वापिस अप परति दिन पढ़ेगा इसका पाठ करेगा या इसको सुनेगा उस पर मेरी किरपा सदेव बनी रहेगी तो भगवान ने स्वेम शिर्मत भागवत महापुरान को अपना दूसरा सवरूप बताया है शिर्मत भागवत महापुरान का दूसरा जो नाम है वो सुख सागर है बाज आन भाशा दी हुई है तो दोनों में से कोई आप अपने घर ले आएं और उसके बाद आप प्रति दिन एक अध्याय का अगर आप पाठ करेंगे तो आपके जीवन से कलह, कलेश, दुख, चिंताएं अपने आप दूर होती जाएंगी समय तो लगता है लेकिन एक दिन ऐसा आएगा कि आप अपने जीवन में इतने सुखी हो जाएंगे कि आपको उस समय ये विश्वास होगा कि वास्तव में शीरमत भागवत महापुरान भगवान शी कृष्ण जी का दूसरा सवरूप है जब आप पाठ करेंगे तो पाठ करते समय भी आपके मन में अपने आप आनंद आता जाएगा आपका मन भगवान के चर्णों में लगेगा आपके बिगडे कारे अपने आप बनते जाएगे और ये कुछ उपाई नहीं है ये तो हमारी प्रतिदिन की भगती का अंग है और प्रतिदिन पाठ करते हैं तो अकेले इस पाठ से ही आपको सब कुछ मिल जाएगा इस शिर्मत भागवत महापुरान को हमारे हिंदु धर्म के सभी 18 पुरानों में से सर्वशेष्ट बताया गया है तो आप प्रतिदिन इसका पाठ वश्य के जिए दूसरी बात आपने प् आप नहीं जला सकते तो प्रतिदिन आप सुबह और शाम धूप तो अवश्य जलाएए और ये आप याद रखें कि प्रतिदिन जब आप नहाद होकर तुलसी जी का पूजन करते हैं उस समय तुलसी जी के जड़ के पास जो मिटी होती है तुलसी जी के गमले में जो माटी होती है मिटी होती है उसका तिलक आपने प्रतिदिन अपने माथे पर करना है शिरी पद्म पुरान में भगवान शीव ने स्पष्ट कहा है कि जिस मनुष्य के माथे पर प्रतिदिन तुलसी जी की माटी का तिलक लगा होगा उस दिन अगर मनुष्य की मृत्यू हो जाती है तो यमदूत तो क्या यमराज भी उस मनुष्य की तरफ आँख उठा कर नहीं देख सकते अर्थात अगर उस दिन मनुष्य की मृत्य होती है जिस दिन तुलसी जी की माटी का तिलक लगा होगा तो वो मनुष्य नरक में नहीं जा सकता वो मनुष्य 84 लाक योनियों में नहीं भटक सकता उस मनुष्य का उसी समय उध्धार हो जाता है उसको मौक्ष मिल जाता है तो आपने प्रति दिन तुलसी जी की माटी का तिलक अपने माथे पर करना ही करना है इसके बाद बात आती है कि अगर आप लिख सकते हैं तो आप प्रती दिन किसी भी कोपी पर राधा राधा ऐसे राधा नाम के दो पेज आप प्रती दिन लेफ्ट और राइट दाएं और बाएं ये दो पेज आप प्रती दिन अवश्य लिखे ही लिखें दो पेज अगर आप राधारानी के नाम के लिखते हैं तो आप देखना कि आपके जीवन में कैसे कैसे चमतकार होंगे भगवान शी कृष्ण जी ने स्पष्ट बताया है कि राधारानी का नाम भगवान को सबसे प्यारा है जो कोई राधारानी के नाम का लिखित जाप करता है उसके उपर भगवान की भहुत ज्यादा कृपा हो जाती है राधारानी अपने ऐसे भगतों की पल-पल रक्षा करती हैं अपने भगतों की सभी मनो कामनाओं को पूरा कर देती हैं राधा नाम लिखने से ऐसे ऐसे चमतकार होते हैं कि आप लिखेंगे तो आपको अनुमव अपने आप हो जाएगा तो आप किसी भी रंग के पैन से राधा नाम आप लिखना शुरू कर दीजिए अगर आप राधा नाम किसी कौपी पर किसी कारण से नहीं भी लग सकते तो आ आप प्रति दिन 15 या 20 मिनट राधारानी के नाम का जाप करना शुरू कर दीजिए वैसे तो सारा दिन राधे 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 चलता ही रहना चाहिए आप ये सब कुछ करेंगे फिर आप देख सकते हैं कि कैसे आपके जीवन में चमतकार होंगे आपका मन कैसे हम आपको बताए जा रहे हैं ये तो प्रति दिन की भक्ती हमें ऐसी करनी चाहिए प्रति दिन अगर हम ऐसे भगवान की भक्ती करते हैं तो अपने आप भगवान की अनंत क्रिपा प्रकट हो ही जाती है तो कोई भी प्रशन आपके मन में हो तो आप कभी भी फोन करके हमसे जा पानकारी वाली वीडियो को देखने के लिए आप सब का दिल से धन्यवाद भगवान श्री कृष्ण भगवान की कार्तिक मास महत्यम की अनंत कृपा सदा आप सब पर आपके परिवार पर बनी रहे इसी मंगल कामना के साथ जै श्री राधारानी सरकार की जै श्री कृष्ण